चलिए दोस्तों बात करते हैं सिकोन नई क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा यदि छूट अंकित मूल्य के 1/5वें भाग के बराबर है और हानि छूट की आधी है तो हानि का प्रतिशत क्या होगा, ये एग्जामिनर ने मुझसे पूछा है। तो चलिए आइए सॉल्व कर लेते हैं। मान लेते हैं कि उसका जो अंकित मूल्य यानी मार्क प्राइस है यानी एमपी जो है वो सौ रुपये है, तो वो छूट देगा इसके पाँचवें भाग के बराबर, यानी कि सौ इंटू में एक बटे पाँच यानी पाँच दूनी दस यानी बीस रुपये। बीस रुपये की वो छूट देगा यानी डिस्काउंट देगा, तो वो बेचेगा कितने में से, अस्सी रुपये में, यानी कि इसका विक्रय मूल्य मिल गया कितना, अस्सी रुपये। अब एग्जामिनर कहता है और हानि छूट की आधी है, जो इतनी छूट है उसकी आधी हानि है, यानी इसको आधा करेंगे तो हानि मिल जाएगी। हानि कितनी है, दस रुपये की है, तो दस रुपये की हानि हो गई यानी कि लॉस हो गया। तो वो पूछ रहा हानि परसेंट क्या है, तो इसका मतलब है कि भाई नब्बे रुपये वाली चीज़ जो है वो आप अस्सी में बेच रहे हो तो दस परसेंट की हानि हो गई, दस रुपये की हानि हुई, तो नब्बे बटे में कितना हो जाएगा आपका, सॉरी दस बटे में नब्बे इंटू में सौ, तो ग्यारह निन्यानवे, ग्यारह सही एक बटे नौ परसेंट की क्या हुई है, इसे हानि हुई है। यानी कि ऑप्शन जो मेरे पास में आपका बी होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। चलिए एक बार और देखते हैं, ये, ये नब्बे ही क्यों लिया, अस्सी क्यों नहीं लिया, एक बार देख लेते हैं। हो सकता है कोई बच्चा हो जिसको नहीं समझ में आया कि मुझे मालूम है सीपी यानी कॉस्ट प्राइस यानी क्रय मूल्य में से हानि यानी लॉस माइनस करूंगा तो बराबर मेरे पास में एसपी आता है। तो सीपी मेरे पास है नहीं, तो सीपी मैंने एज it लिखा, लॉस कितना मेरा दस रुपये का, दस रुपये लिखा, बराबर में एसपी कितना मेरा अस्सी, तो इसको मैं इधर भेजूंगा तो क्रय मूल्य जो आएगा वो मेरे पास में नब्बे रुपये आएगा। यानी कि क्रय मूल्य तो मुझे नब्बे रुपये मिल गया और घाटा यानी हानि कितनी दस रुपये थी, इन टू में मैंने क्या किया आपका सौ किया, तो ये मेरे पास में लॉस परसेंटेज आ गया, इससे मैंने ये काटा तो ग्यारह सही एक बटे नौ परसेंट की क्या हुई, इससे हानि हुई है। यानी कि ऑप्शन जो बी है वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। I hope आप सभी क्वेश्चन समझ में आया होगा।